Hello friends, welcome to Raj Malhotra's IAS Academy. तो दोस्तों आज हमारा 8 पीएम सीरीज में जो आज का टॉपिक है, topic of discussion, that is about flexible inflation targeting framework. ठीक, तो दोस्तों आपने अगर रिसेंटली ये न्यूज़ में बहुत रहा है ये टॉपिक के flexible Inflation Targeting Framework के बारे में, ठीक है। तो आज के सेशन में देखते हैं कि ये होता क्या है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो जैसे कि इसके नाम से ही क्लियर है, flexible Inflation, ठीक है, Inflation, flexible Inflation Targeting, ठीक है। इसका मेन मोटिव है कि Inflation को एक रेंज में टारगेट करना, ठीक। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये flexible Inflation Targeting जो Framework है, ठीक, ये है क्या? ये ये है कि जो हमारी Inflation है दोस्तों, Inflation जिसको हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ठीक। तो दोस्तों ये हमारा जो Inflation है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, हमारी गवर्नमेंट चाहती है कि ये जो हमारा Inflation है ये एक रेंज में रहे, क्योंकि Inflation जो होता है ना, inflation is known as a necessary evil, ठीक, ज़रूरी भी है बट एक रेंज में ज़रूरी है। अगर Inflation एक रेंज से ज़्यादा चली जाए तो उससे क्या होगा, जो गरीब इंसान है वो कुछ भी खरीद नहीं पाएगा, ठीक है, तो उसके लिए बहुत बुरी बात हो जाएगी। और दूसरा, अगर Inflation एक रेंज से नीचे आ जाए तो दोस्तों वो भी दिक्कत की बात है, क्योंकि उसमें क्या होगी, आपकी इंडस्ट्रियल ग्रोथ खत्म हो जाएगी या बंद हो जाएगी या बहुत कम हो जाएगी, ठीक। अगर आपकी इंडस्ट्री की ग्रोथ कम होती है तो उससे क्या होगा दोस्तों, अनएम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो सकती है। तो होता क्या है कि आपको ये जो Inflation है ये एक रेंज में चाहिए, ठीक। और as per this flexible inflation targeting framework क्या रखा गया, government of India, government of India and RBI में एक पैक्ट साइन हुआ, government of India and RBI में एक पैक्ट साइन हुआ, जिसके अकॉर्डिंग क्या कहा गया कि आज के बाद Inflation जो है वो किस रेंज में रखी जाएगी, फोर प्लस माइनस टू परसेंट। ये Inflation की रेंज होगी दोस्तों। मतलब क्या हो गया कि सीपीआई जो है वो मिनिमम टू परसेंट हो सकता है, इससे नीचे नहीं आना चाहिए, और ये मैक्सिमम छः परसेंट हो सकता है, इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए, ठीक। तो ये रेंज डिसाइड करनी है flexible Inflation Targeting Framework के थ्रू, ये डिसाइड हो गई, ठीक। अब दोस्तों ये जो है रेंज, अब जब हम बात करते हैं सीपीआई, ठीक है, it is consumer price index inflation, ठीक। दोस्तों दो तरह की Inflation हम मेनली बात करते हैं, एक होती है आपकी हेडलाइन Inflation और एक होती है दोस्तों आपकी कोर Inflation. ठीक है, तो हेडलाइन एंड कोर Inflation अगर बात करते हैं तो इन दोनों टर्म्स में डिफरेंस क्या होता है? जो आपकी हेडलाइन Inflation है ये ओवरऑल Inflation है। ठीक, ओवरऑल Inflation का मतलब हो गया जो भी आपकी Inflation की बास्केट होती है। ठीक है दोस्तों, सीपीआई जो सेलेक्ट अगर मैं बात करता हूँ ना, सीपीआई को काउंट कैसे करते हैं, तो सीपीआई जस्ट यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे कि ये देखो 100% का चार्ट है। सीपीआई में क्या होता है, एक बास्केट है, उसमें कुछ पोर्शन हमने फूड को दे दिया, कुछ एनर्जी को दे दिया, कुछ आपके कुछ और प्रोडक्ट्स को दे दिया एंड ऑल, तो इस तरीके से ये एक बास्केट बनती है। ठीक, तो पूरी की पूरी उस बास्केट की जो Inflation है वो आपकी कहलाती है हेडलाइन Inflation दोस्तों। ठीक, जो हमारा सीपीआई का फिगर आता है, नॉर्मल फिगर होती है, वो हमारी Inflation है। जब होता है ना न्यूज़पेपर में कि पाँच परसेंट Inflation है, that is headline inflation. अब दोस्तों कोर Inflation क्या होती है? कोर Inflation होती है दोस्तों, जब मैं core inflation is equal to headline inflation, जब ये ओवरऑल Inflation है, अब इसमें से हम करते क्या हैं, हम जितने भी वॉलेटाइल जो आइटम्स हैं, दो आइटम्स को दोस्तों वॉलेटाइल माना जाता है, एक होती है फूड प्रोडक्ट्स और दूसरा होता है आपका फ्यूल एनर्जी। ठीक दोस्तों, ये फूड एंड फ्यूल दो ऐसे कंपोनेंट्स हैं जिनके दाम आए दिन बढ़ते कम होते बढ़ते कम होते रहते हैं। ठीक, अब बात क्या है कि ये जब हम इन दो वॉलेटाइल आइटम्स को नॉर्मल हेडलाइन Inflation से निकाल देते हैं तो हमारे सामने आती है दोस्तों कोर Inflation. अब ये जो आपका flexible Inflation Targeting Framework है, ये इन दोनों में से किस Inflation को कंट्रोल करने की बात करता है दोस्तों? ये बात करता है हेडलाइन Inflation के मामले में। तो जो दो से छह परसेंट तक की हमने Inflation का टारगेट मान के चले हैं वो किसका है? हेडलाइन Inflation का। मतलब क्या है, ओवरऑल जो आपकी ये बास्केट ऑफ गुड्स है, उस total basket of goods and services की जो Inflation है उसी को टारगेट करना है। ठीक, तो टारगेट क्या किया जाता है इसमें? हेडलाइन Inflation. और Inflation की रेंज कितनी है दोस्तों? That is from two to six percent. ठीक, अब ये जो आपका flexible Inflation Targeting Framework है, ये एक पैक्ट है जो गवर्नमेंट ऑफ India और आरबीआई में साइन हुआ, और क्या बोला गया कि आज से Inflation को कंट्रोल करना is the responsibility of RBI. Accountable कौन होगा दोस्तों? अगर Inflation दो से कम होती है और छह से ज्यादा होती है तो अकाउंटेबिलिटी किसकी हो गई? आरबीआई की अकाउंटेबिलिटी होगी। ठीक, अब दोस्तों ये जो आपका flexible Inflation Targeting Framework है, ये इसको स्टैट्यूटरी बैकिंग देने के लिए क्या किया गया, जो आपका आरबीआई एक्ट 1934 है, आरबीआई एक्ट 1934, इसमें अमेंडमेंट की गई। ठीक है, और उस अमेंडमेंट के तहत आपका flexible Inflation Targeting Framework लाया गया। ठीक, तो दोस्तों हुआ क्या, ये ये आपकी अमेंडमेंट हुई इसमें, ठीक है। तो मतलब क्या होगा, जो आपका flexible Inflation Targeting Framework है उसको एक स्टैट्यूटरी बैकिंग है, ठीक है। और वो कहां से आई, आपका ये आरबीआई एक्ट 1934 जो है इसको अमेंड करके। अब जो आपका flexible Inflation Targeting Framework है दोस्तों, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था इन 2016। और दोस्तों ये जो गवर्नमेंट और आरबीआई में पैक्ट साइन हुआ ना, इसमें क्या बोला गया था कि एवरी फिफ्थ ईयर, ठीक, ये जो टारगेट रेंज है 2 से 6 परसेंट की, इसको दोबारा से चेक किया जाएगा, ठीक है। क्योंकि पाँच साल में क्या होगा, पाँच साल में बहुत सारे सिनेरियोज चेंज हो जाएंगे, तो हो सकता है कि हमें ये टारगेट रेंज जो है बढ़ानी पड़ सकती है, छः की जगह सात भी करनी पड़ सकती है, दो की जगह एक भी रहनी हो सकती है, ठीक। तो ये चेंज किया जा सकता है, ठीक है। तो क्या कहा गया कि इसको इंट्रोड्यूस किया गया 2016 में और फॉर द फाइव ईयर्स, ठीक है, पहले पांच साल जो है वो रेंज जो है यही रहेगी, ठीक दोस्तों। तो मतलब क्या हो गया, 2016 से लेके 2021 तक, मार्च 2021 तक ये एक पाँच साल का पीरियड है और इसमें जो रेंज थी वो क्या बोली गई कि इस रेंज में हम Inflation को रखेंगे, ठीक। अब दोस्तों क्यों ये न्यूज़ में था, क्योंकि अब मार्च 2021 है, ठीक है, इस रेंज के टारगेट को दोबारा से एक डिसाइड करना था कि क्या हमें इस रेंज को बढ़ाना है, हमें इस रेंज को कम करना है, ठीक। तो अब ये जब दोबारा मीटिंग होती है तो उस दोबारा मीटिंग में अगेन जो है आपका जो टारगेट है वो सेट किया गया दोस्तों सेम टारगेट, क्योंकि आरबीआई ने एक रिपोर्ट दिखाई जिसके अकॉर्डिंग क्या था कि जब से ये टारगेट जो है हमने डिसाइड किया है और पिछले पाँच साल में हमने इस टारगेट को फॉलो किया है, तो हमारी मार्केट में Inflation जो है वो कंट्रोल्ड वे में रही है, ठीक है। इससे पहले जब आपका flexible Inflation Targeting Framework नहीं था दोस्तों, तो yearly average of inflation was around nine percent, ठीक। और जैसे ही इसको इंप्लीमेंट किया गया तो with in this time period 2016 से लेके 2021 तक दोस्तों अगर आपकी एवरेज Inflation देखी जाए, ठीक है, एवरेज Inflation जो निकल के आ रही है that is around 3.8 to 4.2 percent as per the RBI report, ठीक है। तो आरबीआई क्या कहता है कि हमने पिछले पांच साल में जो एवरेज Inflation है वो इस रेंज में रही है, ठीक। तो इसलिए उसने क्या कहा कि इस साल भी जो अगले पांच साल, अगले पांच साल मतलब दोस्तों क्या, 2021 से लेके 2026 तक हमारी जो टारगेट रेंज रहेगी वो सेम रहेगी four plus minus two percent. Clear दोस्तों? तो इसी पर्पस के लिए, इसी चीज के लिए ये आपका flexible Inflation Targeting Framework जो था रेंज आपकी न्यूज में था। अब यहां पे मैंने एक वर्ड यूज किया है जो आपको मैं दिखा रहा हूं कि it is the responsibility of RBI to control the inflation within this range. ठीक है, तो मतलब क्या हुआ दोस्तों कि आरबीआई को इस Inflation को इस रेंज में रखना है। अब दोस्तों आरबीआई जो है वो कैसे रखेगा? वो again it is through the monetary policy. ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी जो है आज तो हम नहीं डिस्कस कर सकते उसको। ठीक, तो दोस्तों मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो एक पॉलिसी है जो मार्केट में मनी के फ्लो को कंट्रोल करती है। ठीक, तो इस रेंज में अगर आपको रखना है तो आपको पैसे के फ्लो को कंट्रोल करना है, और पैसे के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए कौन है दोस्तों, वो है आपकी मॉनेटरी पॉलिसी। ठीक, तो आरबीआई जो है ये काम कैसे करता है, वो करता है थ्रू आपका मॉनेटरी पॉलिसी। ठीक है, Inflation को कंट्रोल कैसे करेगा? मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू। ठीक है, और मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू वो क्या करेगा, पैसे के फ्लो को कम ज्यादा करेगा। अब मॉनेटरी पॉलिसी जो रेट्स हैं, जैसा कि आपने सुना होगा repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR and all, ये रेट्स जो हैं दोस्तों इनको डिसाइड कौन करता है? ये रेट्स दोस्तों पहले तो डिसाइड किए जाते थे बाय दी आरबीआई ओनली। ठीक, आरबीआई का गवर्नर डिसाइड करते थे, बट ये पूरा का पूरा Framework जो है 2015 ऑनवर्ड इसको चेंज किया गया। ठीक है, और जैसे हमने flexible Inflation Targeting Framework लेके आए 2016 में, ऐसे ही हम ए, इस मॉनेटरी पॉलिसी को डिसाइड करने के लिए एक बॉडी लेके आए जिसको बोला गया monetary policy committee, that is MPC, monetary policy committee दोस्तों। ठीक, तो आज की डेट में ये जो रेंज है इसको कंट्रोल करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आरबीआई की है। ठीक है, या हम कहें मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की है। तो ये जो कमेटी है ये कमेटी डिसाइड करेगी कि क्या मॉनेटरी पॉलिसी के रेट्स होने चाहिए। क्यों? क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी है टू कंट्रोल दी Inflation. ठीक है दोस्तों, तो ये जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है ये भी 2016 में, ठीक है, एट द सेम टाइम इसको भी इंट्रोड्यूस किया गया, ये भी नहीं बनाई गई। ठीक, और ये जो मॉनेटरी पॉलिसी है इसमें है क्या, ये जो कमेटी है इसमें ना छह मेंबर्स हैं टोटल, छह में से तीन मेंबर जो हैं वो आरबीआई के हैं और तीन मेंबर जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफ India अपॉइंट करेगी दोस्तों। ठीक, और जो तीन मेंबर्स दोस्तों आरबीआई के होंगे इसमें से एक तो होंगे आरबीआई के गवर्नर, एक होंगे आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर और एक होगा कोई भी आरबीआई का officer appointed by the RBI governor. तीन लोग ये होंगे और तीन होंगे गवर्नमेंट ऑफ India की तरफ से एक्सपर्ट्स, ठीक। और दोस्तों ये जो कमेटी है ये डिसाइड करेगी on the majority voting system, ठीक। तीन में से मतलब टोटल छह में से चार लोग जिस चीज में फेवर करेंगे वही पॉलिसी रेट्स इंप्लीमेंट किए जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से ये एमपीसी मार्केट के पॉलिसी रेट्स डिसाइड करती है, ठीक है। और वो पॉलिसी रेट्स जो होते हैं वो आपके मार्केट में पैसे के फ्लो को कंट्रोल करते हैं, ठीक। और जो आपका पैसे का फ्लो है दोस्तों, वो पैसे का फ्लो मार्केट में Inflation को कंट्रोल करता है, ठीक। क्यों? अगर मार्केट में पैसा ज़्यादा आ गया तो क्या हो जाएगा, उसकी वैल्यू कम हो जाएगी, ठीक है। मतलब मेरी जेब में अगर एक्स्ट्रा पैसा पड़ा है तो मेरी क्या होगा, मैं मेरी डिमांड बढ़ जाएगी, डिमांड बढ़ेगी तो मार्केट में Inflation आएगी, ठीक। तो दोस्तों पैसे के कंट्रोल से आप मार्केट में Inflation को कंट्रोल कर सकते हो। और पैसे का कंट्रोल कहाँ से होगा दोस्तों, थ्रू दी मॉनेटरी पॉलिसी। और ये कौन करेगा, ये आपकी करेगी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी दोस्तों, ठीक है। तो this is all about flexible inflation targeting framework, ठीक है। और क्यों ये न्यूज़ में रहा और आज की डेट में अब इसको फर्दर 2026 तक जो है इस रेंज को कंटिन्यू रखा जाएगा 2 to 6% of the headline inflation. Clear दोस्तों? So thank you, thanks for your time and this is all about the flexible inflation targeting. Thanks a lot.